नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको बताने जा रा हूँ साथ ऐसे उपाई के बारे में जिन्हे करने से आपके घर में हमेशा सुक शान्ती, समरिद्धी, मान प्रतिष्ठा बनी रहेगी दोस्तो सुख सम्रिद्धी का मतलब केवल धनी ही नहीं बलकि घर में शान्ती, स्वास्थ, मानसिक संतोष और परिवार में आपसी मेल जोल और प्रेम भी होता है अगर ये सब कुछ आपके परिवार में हैं तो आप कह सकते हैं कि आप सम्रिद्ध हैं मैं आपको यहां कुछ ऐसे ही साथ सरल उपाय बताने जा रहा हूँ जो आपके घर में साकारात्मक उर्जा बढ़ाएंगे और सुक शान्ती एवं सिम्रिद्धी में इजाफा करेंगे तो सबसे पहला उपाय है अपने घर के मुख्य द्वार को हमेशा सास उतरा रखें सुबा के टाइम कुछ समय के लिए अपने मुख्य द्वार को अवश्य खोलें इससे घर में साकारात्मक उर्जा का परवेश होता है और सुब अज़रों का आगमन भी होता है दूसरा उपाय घर के अंदर पूर्विदिशा, उत्तरदिशा, इशान कोण तथा घर के मध्यभाग यानि कि जो घर का बीच का हिस्सा होता है सेंटर का इन सभी जगाओं को विशेश रूप से स्वच रखना चाहिए ध्यान रहे इन इस्थानों पर जरासी भी गंदगी ना रहे इससे घर में धन और सुक सम्रिद्धी में बढ़ोतरी होती है घर के सभी सद्दशियों में शान्ती, प्रेम और भाईचारे का संबंद बना रहता है तीसरा उपाए घर के पूर्व या उत्तर दिशा में तुलसी का पौदा जरूर लगाएं इसमें प्रती दिन सुभा शाम घी का दीपक जलाएं इससे आपके घर में सभी नाकारात्मक उर्जा दूर चली जाएंगी और ऐसा करने से आपके घर के सदश से हमेशा स्वस्त र लगाएं और इस बल्ब को शाम के टाइम ज्यादा से ज्यादा टाइम तक के लिए जला के रखें इससे आपकी आर्थिक संब्रिद्धी बढ़ती है पांचवा उपाएं सुभा और शाम के टाइम कुछ समय के लिए धीमी आवाज में गाइतरी मंत्र या फिर महामित्रुइंजय मंत्र या फिर कोई भी भगवान का भजन अवश्य बजाएं इससे घर में साकारात्मक वातावरर बनाने में मदद मिलती है और साकारात्मक उर आस्तु दोश दूर हो जाते हैं घर में कोई भी नाकारात्मक उर्जा प्रवेश नहीं करती और आपके घर में सुख सम्रिद्धी बनी रहती है सात्वा और आकरी उपाएं घर की छत पर दक्षिन दिशा में एक लाल रंग का जंडा लगाएं इससे आपको इस्तिरता मिले और नाकारात्मक उर्जा दूर रहेंगी ऐसा करने से आपके घर में साकारात्मक उर्जा बढ़ने लगेगी और आपके घर में धन, सुख, शान्ती और सम्रिद्धी में बढ़ोत्री होगी तो दोस्तो ये थे कुछ उपाएं जिने करके आप हमेशा अपने परिवार में करार रख सकते हैं नमस्कार